नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपको Penatomy पर। इस दो पेन पर दो अलग अलग टाइप के निब लगे हुए हैं और हम इसी के बारे में बात करेंगे। इसमें है Flex Nib, आप देख सकते हैं ये बीच में से कटा हुआ है और आप जब इसको दबाएंगे तो ये फैल जाता है, जिसके कारण आप जो लिखते हैं वो थोड़ा मोटा होकर लिख सकता है। वैसे ही इसमें Stub Nib लगा हुआ है, जिसकी अगर निब की बात करें तो थोड़ा सा ये फ्लैट है। रेगुलर निब से देखिए काफ़ी अंतर है इसका। तो दोनों ही निब अपने अपने जगह में बहुत ही ख़ास है, लेकिन इस वीडियो के द्वारा मैं आपको दिखाने की कोशिश करूंगा कौन सा निब लिखने में ज़्यादा मज़ेदार है। तो बात जो है कि पहले हम Flex Nib से लिखेंगे, बाद में हम Stub Nib से लिखेंगे। दोनों ही ब्रॉड निब है। तो Flex Nib में जो प्रॉब्लम मुझे दिखाई दिया है कि आपको दबा के लिखना पड़ता है, जिसके कारण नीचे की जो पेज है अक्सर उस पेज में भी आप ऊपर में क्या लिखे हैं उसकी छाप पड़ जाती है। कभी-कभी जो रेल ट्रैक की तरह कुछ लाइन से आ जाते हैं और बीच-बीच में इंक रुक जाता है। आप देखना जब मैं लिखूंगा कहीं ना कहीं ये इंक बीच में रुक जाएगा, एक गैप बन जाती है, तो इसको फिर से भरना पड़ता है। लेकिन Stub Nib में ऐसा नहीं होता है, जिसके कारण क्या होती है कि Flex Nib और निब, ब्रॉड निब में लिखने की जो पद्धति है वो बिल्कुल अलग है, लेकिन जो राइटिंग जो पैटर्न आपको मिलेगा लिखने के बाद वो बिल्कुल एक ही जैसा होगा। अब अगर बात करते हैं Stub Nib की, तो उसमें अगर आप इटैलिक्स लिखते हैं तब जाके आपको ज़्यादा अच्छी फीचर्स मिलेंगे, क्योंकि Stub Nib में जब आप अप स्ट्रोक मारेंगे तो वो खुद ब खुद वो लाइन पतला हो जाता है, और जब आप डाउन स्ट्रोक में आएंगे तो जो आप लिखेंगे वो थोड़ा मोटा हो जाता है। लेकिन Flex Nib में ऐसा नहीं होता है। तो Flex Nib में आपको दबाना पड़ेगा, आप दबा के जितने लिखेंगे उतना मोटा होगा, जहाँ पर आप छोड़ देंगे वो पतला हो जाएगा। इसलिए आपको ध्यान देने की ज़रूरत होगी कि कहाँ पर आपको दबाना है और कहाँ पर आपको छोड़ना है। तो इसीलिए Flex Nib में लिखना काफ़ी मुश्किल है। अगर आपको एक्सपीरियंस नहीं है तो आपकी राइटिंग पैटर्न सेम ना भी हो सकती है। अगर रेगुलरली आप इस्तेमाल करेंगे एक Flex Nib को, तब शायद आपको ये प्रॉब्लम नहीं होगी। तो ये Stub Nib की देखिए, Stub Nib से जब हम लिखते हैं इटैलिक्स तो खुद ब खुद जो अप स्ट्रोक्स हैं, देखिए अप स्ट्रोक्स पतला होती है, डाउन स्ट्रोक्स मोटे होते हैं। तो वही फीचर जो है जो एक Flex Nib में आपको मिल सकता है वो सभी आपको इसमें मिल जाएगा। लेकिन जो प्रॉब्लम है कि जिस तरीके की मोटापा आपको चाहिए वो शायद ना आपको मिले, उतना फ्लेक्सिबिलिटी आपको ना मिले, ये हो सकता है Stub Nib पे। लेकिन इसमें भी अगर थोड़ा सा प्रेस करेंगे तो आप मोटा करके लिख सकते हैं, लेकिन मैं ये नहीं चाहता हूँ, क्योंकि पैटर्न में जो एक खूबियाँ है वो आपको सबसे ज़्यादा अच्छा तरह से मिलेगा without any effort Stub Nib पर। तो मेरे ख्याल से मुझे ज़्यादा अच्छा लगता है Stub Nib, और आप क्या क्या पसंद है कमेंट बॉक्स पर ज़रूर बताइएगा। Thank you.